थर्मोकेमिस्ट्री में अब हम लोग बात करते हैं बच्चों सिस्टम के बारे में। सिस्टम के बारे में यानी कि निकाय, हिंदी में इसे निकाय कहा जाता है, सिस्टम कहा जाता है। देखिए सिस्टम क्या, बड़ा कॉमन सा वर्ड है हमारे पास, हमारे डेली लाइफ में भी सिस्टम। सिस्टम जैसे आप लोग फिजिक्स में पढ़ते हैं, दो ब्लॉक्स का सिस्टम, एक ब्लॉक का सिस्टम, है ना। जिस भी किसी चीज़ को हम स्टडी करते हैं बच्चों, जिस भी किसी चीज़ को हम स्टडी करते हैं उसे हम बोला करते हैं सिस्टम। सिंपल सी बात। जैसे मान लीजिए मैं इस पेन को स्टडी कर रहा हूँ, मैं इस पेन को स्टडी कर रहा हूँ कि इस पेन की लेंथ कितनी है, इसका एरिया कितना है, इसमें कौन सी इंक है, कौन से कलर की इंक है, तमाम तरह की जो बातें हम लोग स्टडी करा करते हैं बच्चों, वो होता है हमारा सिस्टम। ठीक है, जैसे एग्जांपल के तौर पे मान लीजिए एक ब्लॉक आपने ग्राउंड पर रख दिया, आप देखना चाह रहे हो कि इस ब्लॉक का वेट कितना है, इस पर जो फ्रिक्शन है वो कितना लग रहा है, ये हमारा सिस्टम। जिस भी किसी चीज़ को हम बच्चों स्टडी करा करते हैं उसे हम बोला करते हैं सिस्टम। बिल्कुल बेसिक सी बात। एज सच अभी हम लोग यहाँ पर बात करेंगे तो हम लोग यहाँ पर थर्मोडायनामिकल सिस्टम के बारे में बात करेंगे। जब हम फिजिक्स में मैकेनिक्स पढ़ते हैं तो हम जो है बच्चों मैकेनिकल सिस्टम के बारे में बात करते हैं। ओके, अब जैसे मैंने इस पेन के बारे में बोला तो फिर मैं ये कुछ अलग ही तरह का सिस्टम हो जाएगा। तो अभी हम लोग यहाँ पर जो बात करने वाले बच्चों वो थर्मोडायनामिकल सिस्टम के बारे में बात करने वाले हैं। जैसे सपोज कीजिए कि कोई सिलेंडर है, कोई सिलेंडर है आपके पास में, जिस सिलेंडर में हमने किसी गैस को भर रखा है। ये लीजिए कोई सिस्टम था जिसमें हमने कोई सिलेंडर था जिसमें मैंने किसी गैस को भर रखा है। ठीक है, वो हाइड्रोजन गैस है, ऑक्सीजन गैस है, नियॉन गैस है। आगे चल के आप पढ़ेंगे कि वो आइडियल गैस है या रियल गैस है, तमाम तरह की बात है। ठीक है बच्चों, तो हम किसी गैस को स्टडी कर रहे हैं, मान लीजिए इसको हमने एक पिस्टन से ढक दिया, इस पर हमने एक ढक्कन लगा दिया। अब मैं इसको स्टडी कर रहा हूँ कि इस गैस का प्रेशर कितना है, इसका वॉल्यूम कितना है, इसका टेम्परेचर कितना है, वो कौन सी गैस है। तो ये हमारा हो गया सिस्टम। जिस किसी चीज़ को हम बच्चों स्टडी करते हैं उसे हम बोला करते हैं सिस्टम। और उसके अलावा जैसे ये क्या होगा आपका सिस्टम होगा, ये निकाय होगा। ठीक है, और इसके अलावा बाकी जितना भी हिस्सा होगा बच्चों, बाकी जितना भी पोर्शन होगा वो सारा का सारा पोर्शन जो होता है बच्चों उसे हम बोला करते हैं सराउंडिंग, वातावरण। हिंदी में वातावरण भी कहा जाता है, परिवेश भी कहा जाता है। तो ये क्या बच्चों सिस्टम। सिस्टम को कैसे डिफाइन कर सकते हैं? The part of a universe, the part of a universe which is under study. ब्रह्मांड का वह हिस्सा बच्चों जिसका अध्ययन किया जा रहा है उसे हम बोलते हैं system. And rest all the part of universe is known as surrounding. जिस किसी को आप स्टडी करते हैं बच्चों, ये लीजिए जैसे आप इसको स्टडी कर रहे हैं तो ये क्या आपके पास में, ये आपके पास में सिस्टम है। ओके, और उसके बाद में उसके अलावा बाकी जितना भी हिस्सा होगा वो हिस्सा जो होगा बच्चों वो क्या होगा, वो होगा सराउंडिंग, वो होगा परिवेश। ठीक है, और वो लाइन बच्चों जो सिस्टम और सराउंडिंग को सेपरेट करती है, जैसे आप ये देखिए ये लाइन जो है बच्चों ये सिस्टम और सराउंडिंग को सेपरेट कर रही है। तो जो लाइन सिस्टम और सराउंडिंग को सेपरेट करती है बच्चों उसे हम बोला करते हैं बाउंड्री। इसे हम क्या नाम दिया करते हैं, we call it boundary. Boundary ध्यान दीजिए, बाउंड्री जो है बच्चों वो रियल भी हो सकती है या फिर इमेजिनरी भी हो सकती है। It may be a real boundary और it may be an इमेजिनरी बाउंड्री। इमेजिनरी बाउंड्री जैसे मतलब क्या, जैसे मान लीजिए अभी सिलेंडर में गैस भरी हुई थी तो आपको दिख रहा था कि हाँ ये सिलेंडर ऐसा है जो गैस के, जो सिलेंडर के अंदर और सिलेंडर के बाहर को अलग करता है, तो ये दीवारें मुझको बिल्कुल क्लियर कट दिखाई दे रही है कि हाँ ये हमारा जो है ये बाउंड्री है। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि बाउंड्री हमको दिखाई नहीं देती। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर मान लीजिए किसी नदी में, किसी नदी में पानी भरा पड़ा है, ये नदी में पानी भरा पड़ा है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, आपको ये पूरी नदी में पानी भरा पड़ा, आसपास जो आपको वो ग्राउंड है, ठीक है। अब अगर ये वाली बाउंड्री देखी जाए तो वो रियल है, लेकिन अगर मैं क्या करता हूँ, मैं सिर्फ इतने इतने एरिया को स्टडी कर रहा हूँ, सिर्फ इतने इतने एरिया को मैंने मान लिया कि बस मैं अपने से दस दस फीट दूर का जो पानी है, मैं पानी के बीच में कहीं खड़ा हूँ और मैं अपने से दस फीट दूर तक के पानी को स्टडी कर रहा हूँ, ठीक है। तो वो दस फीट दूर मैंने बोल तो दिया दस फीट दूर, लेकिन वहाँ पर मैंने कोई लकीर नहीं खींची है, वहाँ पर कोई मैंने लाइन नहीं ड्रॉ करी है, मैंने वहाँ पर कोई वॉल नहीं बनाई है। सो वो जो हिस्सा होता है बच्चों, वो हिस्सा जो होता है, वो जो बाउंड मतलब जो आपने जो जहाँ तक आपने स्टडी करना है, फिर उस केस में जो बाउंड्री होगी वो कैसी बाउंड्री होगी, इमेजिनरी। तो बाउंड्री में भी रियल, बाउंड्री में भी इमेजिनरी। सो क्या बोला बच्चों मैंने, देखिए वो पार्ट ऑफ द यूनिवर्स जिसको आप स्टडी करते हैं उसे आप बोलते हैं सिस्टम, और उसके अलावा बाकी जितना भी हिस्सा होता है उसे आप बोलते हैं सराउंडिंग। और सिस्टम जो मैंने जैसे बताया आपको, दोनों को अलग करने वाली जो लाइन होती है बच्चों उसे आप बोलते हैं boundary at and it may be real और in some cases it is virtual as well, ठीक है बच्चों। तो ये सिस्टम और सराउंडिंग और बाउंड्री के बारे में बात थी। अच्छा, अब अगर मान लीजिए कोई सिस्टम ऐसा है बच्चों जो हर जगह जिसमें जो कॉन्सेंट्रेशन है हर जगह वो एक जैसा है, हर जगह एक जैसा है, मतलब सिस्टम मान लीजिए यहाँ पर जितना भारी है उतना ही भारी यहाँ पर है, उतना ही भारी यहाँ पर है, उतना ही भारी यहाँ पर है। तो ऐसा जो सिस्टम होता है जो हर जगह बिल्कुल एक जैसा है, बिल्कुल एक जैसा उसमें भारीपन या हल्कापन है, एक हर जगह पर अगर कहा जाए कॉन्सेंट्रेशन जो है बच्चों वो एक जैसा है, जितना गाढ़ापन उसमें एक जगह पर उतना दूसरी जगह पर उतना तीसरी जगह पर, डिट्टो हर जगह पर सेम है बच्चों। तो ऐसा जो सिस्टम होता है उसे आप बोला करते हैं homogeneous system. You call it homogeneous system. Homogeneous system क्या होता है? ऐसा सिस्टम जिसमें हर जगह पर कॉन्सेंट्रेशन या उसका जो, आ, जो, आ, जो उसका कॉन्सेंट्रेशन है वो अगर हर जगह पर एक जैसा है तो फिर वो होमोजीनियस। और अगर मान लीजिए सिस्टम यहाँ पर अधिक गाढ़ा है, यहाँ पर थोड़ा सा कम है, यहाँ पर थोड़ा सा कम है, इस तरह से अगर मान लीजिए उसके कॉन्सेंट्रेशन लेवल में कुछ कमी आती है अलग अलग जगह पर, तो ऐसा सिस्टम जो होता है बच्चों उससे हम बोलते हैं हेट्रोजीनियस सिस्टम। हेट्रोजीनियस सिस्टम क्या होता है? If concentration is uniform everywhere, अगर पूरे के पूरे उसके रीजियन में आपने जब सिस्टम को स्टडी करना शुरू किया और उसके पूरे के पूरे रीजियन में हर जगह कॉन्सेंट्रेशन एक जैसा, जैसे कुछ गैसेस मिक्सड है, मान लीजिए कुछ गैसेस मिक्सड है और बिल्कुल बराबर बराबर तरीके से बिल्कुल मिक्सड है, हर जगह पर बिल्कुल बराबर तरीके से मिक्सड है, तो फिर वो होगा होमोजीनियस। अब जैसे मान लीजिए आपने पानी में शक्कर को मिलाया, चाशनी बनाई, तो क्या होगा? पानी अगर केवल पानी है तो वो हर जगह एक जैसा रहेगा, लेकिन अगर पानी में शक्कर को मिला दिया तो आप देखेंगे नीचे जो होता है वो थोड़ा सा गाढ़ा होता है और ऊपर थोड़ा सा कम होता है, तो फिर वो जो सिस्टम होगा बच्चों वो कैसा सिस्टम होगा? हेट्रोजीनियस। अगर हर, हर जगह पर उसका कॉन्सेंट्रेशन लेवल एक जैसा है तो वो होमोजीनियस, लेकिन अलग अलग जगह पर अगर कॉन्सेंट्रेशन अलग अलग है तो फिर वो हेट्रोजीनियस सिस्टम हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो अभी तो हम देखिए, अभी हम लोग जहाँ पर बात जो बेसिकली करने वाले हैं वो थर्मोडायनामिकल सिस्टम के बारे में बात कर रहे हैं।
मैं फिर बोल दूं, the part of universe which is under study, जो ब्रह्मांड का वह हिस्सा जिसको आप स्टडी कर रहे हैं वो सिस्टम, उसके अलावा बाकी सब सराउंडिंग दोनों को सेपरेट करने वाली जो लाइन होती है उसे आप बाउंड्री बोलते हैं। दैट मे बी रियल और that may be imaginary as well. अब यहाँ पर जो बच्चों सिस्टम है, it is of three types. System जो होता है बच्चों वो तीन तरह का होता है। खास तौर पर हम लोग जो बात कर रहे हैं अभी वो थर्मोडायनामिकल सिस्टम के बारे में बात कर रहे हैं। तो हम उसमें बात कर रहे हैं पहले ओपन सिस्टम। ओपन सिस्टम क्या होता है बच्चों? ओपन सिस्टम वो होता है जो उसके सराउंडिंग के साथ, जो उसके परिवेश के साथ, ये क्या है आपका सिस्टम और ये क्या आपका सराउंडिंग। ठीक है बच्चों, सिस्टम और सराउंडिंग के बीच में यदि एनर्जी और मास, एनर्जी और मास दोनों का ट्रांसफर हो सके, अगर क्या हो सके सिस्टम और सराउंडिंग के बीच में मास का भी और एनर्जी का भी अगर दोनों का ट्रांसफर हो सके, एनर्जी भी इधर से उधर जा सके, मास भी इधर से उधर जा सके, तो ऐसा सिस्टम जो होता है बच्चों उसे ओपन सिस्टम कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर मैंने एक खुले गिलास में गर्म चाय रख दी बच्चों, I have kept, I have placed hot tea in an open glass. मैंने एक खुले गिलास में गर्म चाय रख दी, तो क्या होगा, जब ये चाय रखी इसके अंदर तो इसकी वेपर बाहर जाएगी, इसकी वेपर बाहर जाएगी, और जब इसकी वेपर बाहर जाएगी बच्चों तो ऑब्वियस सी बात है वेपर के रूप में मास बाहर जाएगा, क्योंकि वेपर किसकी बनेगी अल्टीमेटली मास की बनेगी। तो जब वेपर बाहर जाएगी बच्चों तो मास बाहर जाएगा, और वेपर बाहर जाएगी तो हीट बाहर जाएगी, मतलब एनर्जी भी बाहर जाएगी। तो जब ये चाय वेपराइज हो रही है तो हीट भी बाहर जा रही है और मास भी बाहर जा रहा है, है ना। अब ये गिलास मेरा सिस्टम है और उसके बा-, बाहर जो है पूरा सराउंडिंग है, तो सिस्टम और सराउंडिंग के बीच एनर्जी और मास दोनों का ट्रांसफर हो रहा है, तो ऐसा सिस्टम ओपन सिस्टम होता है। ठीक है बच्चों, दूसरी बात, अगर मान लीजिए यहाँ पर हम अगला सिस्टम जो देख रहे हैं वो है क्लोज्ड सिस्टम, बंद निकाय। क्लोज सिस्टम क्या होता है बच्चों, अगर, आ, सिस्टम और सराउंडिंग के बीच, सिस्टम और सराउंडिंग के बीच मास का ट्रांसफर नहीं हो सके, मास का ट्रांसफर नहीं हो सके, केवल और केवल एनर्जी का ट्रांसफर हो सके, only energy can be transmitted between system and surrounding. यदि परिवेश और निकाय के बीच एनर्जी को तो आप ट्रांसफर कर पा रहे हैं पर मास को ट्रांसफर नहीं कर पा रहे हैं, तो ऐसा सिस्टम जो होता है बच्चों उसे हम बोलते हैं क्लोज्ड सिस्टम, बंद निकाय। जैसे अगर मान लीजिए मैं यहाँ पर यही गिलास था, मैंने इस गिलास में चाय रखी, मैंने इस गिलास में चाय रखी बच्चों, और इसमें मैंने एक अच्छी प्लेट से ढक दिया, इसे मैंने एक अच्छी प्लेट से ढक दिया। अच्छी प्लेट से ढक देने पर क्या होगा, ये पैक कर दिया गया। अब पैक कर दिया गया तो मांस तो बाहर जाएगा नहीं, क्योंकि वेपर बाहर नहीं जा सकती। वेपर जो है बच्चों वो बाहर नहीं जा सकती, और अगर वो वेपर बाहर नहीं जा सकती तो मांस बाहर नहीं जाएगा। लेकिन इसकी जो वॉल्स हैं, इसकी जो वॉल्स हैं और उस पर जो ढक्कन रखा है उसमें से तो हीट जाएगी। इसकी जो वॉल्स होगी, जैसे आपने स्टील के गिलास में मान लीजिए चाय रखी है, चाय या आपने, या आपने जो ग्लास होता है, कांच होता है, उसी में आपने रखी है, या चाइना क्ले में रखा है, तो उसकी दीवारें जो होती है बच्चों वो डायथर्मिक होती हैं।
क्या होती हैं? डायथर्मिक। देखिए मैं बता दूं आपको, दो तरह के मटेरियल होते हैं डायथर्मिक। डायथर्मिक वो which allow the passage of heat, जिनमें से हीट ट्रांसफर हो सकती है उन्हें आप बोलते हैं डायथर्मिक। गौर कीजिएगा, जिनमें से हीट ट्रांसफर हो सकती है वो होते हैं डायथर्मिक, और जिनमें से हीट ट्रांसफर नहीं हो सकती है उन्हें आप बोला करते हैं एडियाबैटिक। जिनमें से हीट ट्रांसफर हो जाती है उन्हें आप बोलते हैं डायथर्मिक, और जिनमें से हीट ट्रांसफर नहीं होती बच्चों उन्हें आप बोला करते हैं एडियाबैटिक। डायथर्मिक कौन? जिसमें से हीट ट्रांसफर होती है, और एडियाबैटिक कौन? जिनमें से हीट ट्रांसफर नहीं होती है। तो आपने क्या कर दिया, आपने क्या कर दिया, गिलास लिया, उसमें चाय रखी और ऊपर ढक दिया। ऊपर ढक दिया तो बच्चों अब वेपर बाहर नहीं जाएगी, वेपर निकलेगी तो सही, लेकिन वेपर छत पे जाकर टकरा के अंदर के अंदर रह जाएगी। छत मतलब ढक्कन जो था, तो हीट इसकी दीवारों से, इसके ढक्कन से बाहर जाएगी, लेकिन मास नहीं जा पाएगा। तो ऐसा सिस्टम जो होता है बच्चों उसे हम बोला करते हैं क्लोज्ड सिस्टम, यानी कि बंद निकाय। ठीक है बच्चों, ये क्लोज्ड सिस्टम है। और तीसरा सिस्टम हमारे पास में जो आता है वो आता है बच्चों आइसोलेटेड सिस्टम। आइसोलेटेड सिस्टम क्या होता है? विलगित निकाय। मैं लिख देता हूं पूरा, आइसोलेटेड सिस्टम जिसे हिंदी में बोला जाता है विलगित निकाय। ऐसा सिस्टम बच्चों जो उसके सराउंडिंग के साथ, जो उसके सराउंडिंग के साथ ना तो एनर्जी को ट्रांसफ़र कर सके और ना ही मास को। एक ऐसा सिस्टम जो उसके सराउंडिंग के साथ ना तो एनर्जी को ट्रांसफ़र कर सकता है और ना ही मास को कर सकता है, ऐसे सिस्टम को हम बोला करते हैं बच्चों आइसोलेटेड सिस्टम, यानी कि विलगित निकाय। ओके, जैसे अब मान लीजिए यही मैंने गिलास लिया है ना, मैंने ये सॉरी मैंने गर्म चाय ली, मैंने गर्म चाय ली बच्चों, लेकिन मैंने इसे एक अच्छे से थर्मस फ्लास्क में रख दिया। अच्छे से थर्मस फ्लास्क में, जैसे मिल्टन का थर्मस फ्लास्क हो या फिर सेलो का थर्मस फ्लास्क हो, जानते होंगे आप लोग है ना। तो यहाँ पर क्या होगा बच्चों, मैं उनकी अगर कहा जाए तो मैं उनका प्रमोशन कर रहा हूँ, उनका एडवर्टीजमेंट कर रहा हूँ यहाँ पर। अगर मैं एक ब्रांड एम्बेसडर बन जाऊँ उनका, तो मतलब अगर मैं होता शायद तो मुझे कुछ पे आउट भी मिल जाता। एनीवेज, अभी तो हम बात कर रहे हैं यहाँ पर किस बारे में बच्चों, फ्री में उसका एडवर्टीजमेंट चल रहा है। तो जो मिल्टन का जो अगर मान लीजिए मैंने लिया या फिर मैंने सैलो का थर्मस फ्लास्क लिया और उसको मैंने बंद करके उसमें गर्म चाय रख दी बच्चों, तो उसकी जो दीवारें होती हैं वो एडियाबैटिक होती हैं। एक अच्छी क्वालिटी का जो थर्मस फ्लास्क होता है उसकी जो दीवारें होती हैं बच्चों वो एडियाबैटिक होती हैं, और अगर वो एडियाबैटिक होंगी तो उसकी दीवारों से हीट बाहर नहीं जाएगी, मास बाहर नहीं जाएगा, बशर्ते उसे बंद किया हुआ। तो इस केस में बच्चों ना तो एनर्जी बाहर जाती है और ना ही मास बाहर जाता है। तो ये जो सिस्टम होता है बच्चों वो आइसोलेटेड सिस्टम होता है, विलगित निकाय होता है। तो आइसोलेटेड सिस्टम क्या होता है? Which does not allow the passage of heat and mass between the system and surrounding, जिसमें सिस्टम और सराउंडिंग के बीच में दोनों में से किसी का भी ट्रांसफर नहीं हो सके बच्चों, उससे आप बोला करते हैं आइसोलेटेड सिस्टम। तो ओपन सिस्टम जिसमें एनर्जी और मास दोनों का ट्रांसफर होता है, क्लोज सिस्टम में एनर्जी का होता है पर मास का नहीं होता, और आइसोलेटेड में तो भैया दोनों का नहीं होता। ठीक है, और एक बात आप समझ सकते हैं कि जो सिस्टम है और सराउंडिंग है, अगर दोनों को मिला दिया जाए, दोनों को मिला दिया जाए तो उन दोनों को मिला देने से क्या बन जाएगा बच्चों, यूनिवर्स। क्योंकि यूनिवर्स का वो हिस्सा जिसको आप स्टडी करते हैं उसे बोलते हैं सिस्टम, उसके अलावा बाकी जितना भी है वो सराउंडिंग, तो दोनों को मिला देंगे तो नेचुरल सी बात है क्या बन जाएगा बच्चों, यूनिवर्स।